बजे आती है कंबाइंड प्रैक्टिस सेट, जो कि इतिहास और भूगोल की होती है। जो भी साथी इतिहास और भूगोल की एक साथ तैयारी कर रहे हैं टीजीटी के लिए, तो उनके लिए वो सेशन होता है। और ये सेशन यदि आप पीजीटी या फिर टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों के लिए सेशन इंपॉर्टेंट होता है। चलिए देखते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन में क्या है। क्वेश्चन की जहां आवश्यकता होगी वहां व्याख्या की जाएगी, इसलिए आप पेपर और पेन जरूर लेके बैठें जिससे कि आप एडिशनल पॉइंट को नोट कर सकें। तो चलिए देखते हैं। समान ऊंचाई के बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? कंटूर, आइसोहेलाइन, आइसोनेफ या फिर आइसोलाइन। तो समान ऊंचाई के बिंदुओं को जो मिलाने वाली रेखा होती है उसे कहते हैं कंटूर, यानी कि कंटूर लाइन भी इसको बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। धरातल पर समुद्र तल से समान ऊंचाई वाले निकटस्थ स्थानों को मिलाने वाली काल्पनिक काल्पनिक जो रेखा होती है उसको कंटूर या फिर समोच्च रेखा कहते हैं। यहीं पे यदि आप देख पाएँ, कंटूर नहीं दिया है तो समोच्च दिया रहेगा, तो समोच्च रेखा कहते हैं। समोच्च रेखाएं मानचित्र पर उच्चावच प्रदर्शित करने की सबसे आदर्श विधि है, यानी कि ये क्या करती हैं, उच्चावच प्रदर्शित करती हैं। और आइसोनेफ क्या होता है? आइसोनेफ होता है समान मेघाच्छादन क्षेत्रों को मिलाने वाली रेखा। और एक होता है आइसोहेलाइन। जो आइसोहेलाइन होती है वो समुद्री जल में समान लवणता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा होती है। तो आप आइसोहेलाइन भी समझ गए और आइसोनेफ नेफ भी समझ गए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। इसको सूची एक, एक से सूची दो को मिलाना है। एक तरफ दी गई है भू आकृतिक विशिष्टता और एक तरफ दी गई स्थिति। जलोढ़ पंख, जलोढ़ पंख कैसे निर्मित होता है? ये होता है पर्वतीय गिरिपात से, यानी कि ए का हो जाएगा आपका, ए का हो जाएगा चार, बी का भी आकार की घाटियाँ यह जो होती है निर्मित होती है पर्वतीय क्षेत्र में, तो बी का ए। डेल्टा, डेल्टा समुद्र तट में, यानी कि सी का दो। और चाप झील नदी के निम्नस्तर फैलाव, ए का चार, बी का एक, किसमें दिया गया है? ए में दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन रूपांतरित चट्टान का एक उदाहरण नहीं है? संगमरमर, सिस्ट, नीस या फिर ग्रेफाइट। तो क्या नहीं है? ग्रेफाइट नहीं है, बाकी ये तीनों हैं, ग्रेफाइट नहीं है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आइए देखते हैं कुछ रूपांतरण और इसके नाम। जो ग्रेनाइट एक आग्नेय शैल है जिसका रूपांतरित रूप ग्रेनाइट नीस होता है, ठीक है। इसका जो रूपांतरित रूप है क्या होता है? ग्रेनाइट नीस होता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से सौर परिवार का दूसरा सबसे बड़ा पिंड कौन सा है? सूर्य, बृहस्पति, शनि या फिर यूरेनस। तो सौर परिवार का जो सबसे दूसरा सबसे बड़ा पिंड है वह है बृहस्पति। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और बृहस्पति सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, यानी कि यह ग्रह में बड़ा है, लेकिन यदि पिंड पूछा जाएगा तो ये पिंड दूसरा है। इसका व्यास लगभग एक लाख बयालीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर होता है। अपने अक्ष पर सौरमंडल का सबसे सर्वाधिक तेज गति से घूर्णन करने वाला ग्रह बृहस्पति ही है। इस तरह से बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस प्रकार के बादल सबसे निचली परत में होते हैं? स्तरीय मेघ, कपासी मेघ, वर्षा स्तरीय या फिर पचाभ पछाभ मेघ। तो कौन से होते हैं? ये होते हैं स्तरीय मेघ। ऑप्शन नंबर ए सही है। निम्नलिखित जलवायु में से कौन सी विश्व के छह महाद्वीपों में पाई जाती है? भूमध्यसागरीय प्रकार की जलवायु, मानसूनी प्रकार, सहारा प्रकार या फिर पश्चिमी यूरोपीय प्रकार। तो किस प्रकार की जो जलवायु है वो सभी छह महाद्वीप में पाई जाती है? तो वो जो होती है जो भूमध्य सागरीय प्रकार की जो जलवायु है वो सभी छह महाद्वीप में पाई जाती है। इस जलवायु की प्रमुख जो विशेषता है वह उष्ण और शुष्क में शुष्क ग्रीष्मकाल तथा मृदु और आर्द्र शीतकाल है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। महासागरों में सर्वाधिक ऊंचे तापमान रहते हैं अटलांटिक महासागर में, प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में या फिर आर्कटिक महासागर में। थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। तो यह कहाँ होता है? यह होता है प्रशांत महासागर में। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सबसे चौड़े महाद्वीपीय मग्न तट पाए जाते हैं कहाँ पे? हिंद महासागर में, अटलांटिक महासागर में, प्रशांत महासागर में या फिर आर्कटिक महासागर में। तो सबसे चौड़े जो मग्न तट हैं वह पाए जाते हैं आपके आर्कटिक महासागर में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। और महासागरीय तटीय भाग में महाद्वीप का वह भाग जो पिछले जलीय भाग में जलमग्न रहता है महाद्वीपीय मग्न तट कहलाता है। इसका औसत जो ढाल होता है वह एक डिग्री से तीन डिग्री के मध्य होता है। जो औसत ढाल होता है वह एक डिग्री से तीन डिग्री के बीच में होता है, ठीक है। और औसत जो गहराई है वो दो सौ फैदम है, ठीक है, दो सौ फैदम इसकी औसत गहराई होती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से किसने छायापुंज संसाधन की संकल्पना का सूत्रपात किया? Jean Gartman, C F Jones, R Hartshorne या फिर जी जिम्मरमैन ने। किसने किया है? यह किया है जी जिम्मरमैन ने। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? पिछले पिछले वाले क्वेश्चन में यानी कि पूछा था कि सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह पिंड कौन सा है, इसमें पूछा है सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह उपग्रह कौन सा है? टाइटन, फोबोस, चंद्रमा या फिर गैनीमीड। तो सौरमंडल का जो सबसे बड़ा उपग्रह है वो है गैनीमीड। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल डी बिल्कुल सही हो जाएगा। और सभी ग्रहों के उपग्रहों में सबसे बड़ा जो उपग्रह है वो गैनीमीड ही है। यह बृहस्पति ग्रह का उपग्रह है, जबकि टाइटन शनि ग्रह का है। टाइटन किसका है? ये शनि ग्रह का उपग्रह है। और ग्रह तथा चंद्रमा किसका है? चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है, आपको पता ही है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। सूची एक को सूची दो से मिलाना, एक तरफ दिया अर्थव्यवस्था के क्षेत्र और एक तरफ दिया गतिविधि। प्राथमिक गतिविधि किसके अंतर्गत आती है? तो प्राथमिक आती है पर्ल कल्चर। द्वितीय किसके अंतर्गत आता है? यह आता है सूत कताई। और तृतीय किसके अंतर्गत आता है? यह आता है रेल, रेल सेवाएं। और जो चतुर्थक है वो आती है अनुसंधान प्रयास। तो ए का तीन, बी का चार, ए का तीन, बी का चार, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी रेटजल की एक महत्वपूर्ण पुस्तक है? Systematic geography, influence of environment, physical geography या फिर एंथ्रोपोजियोग्राफी। तो रेटजल की जो एक महत्वपूर्ण पुस्तक कौन सी है? यह है आपकी anthropogeography, option number D correct हो जाएगा। इन्फ्लुएंस ऑफ एनवायरनमेंट, भौगोलिक वातावरण का प्रभाव, 1911 में एलन सैम्पुल द्वारा लिखी गई थी। ठीक है, ये सैम्पुल द्वारा लिखी गई पुस्तक है, ये भी आपको याद रखना है। सैम्पुल भी काफ़ी चर्चित जो है भूगोलवेत्ता हैं, उनसे भी क्वेश्चन पूछता है। अगला प्रश्न लेते हैं। निम्नलिखित में से भूगोल में प्रसिद्ध निश्चयवादी कौन है? सैम्पुल, ब्रून्स, ब्लास या फिर हम्बोल्ट। देखिए सैम्पुल की चर्चा हुई और उनका क्वेश्चन भी आ गया, तो ये कौन है? ये सैम्पुल ही है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सैम्पुल नियतिवाद एवं नवनिश्चयवाद की विचारधारा के कट्टर समर्थक हैं। उन्होंने इस विचारधारा को अपनी प्रभावशाली लेखन शैली के द्वारा उच्चतम स्तर तक पहुंचा दिया। उनकी भौगोलिक पर्यावरण के प्रभाव नामक पुस्तक नियतिवाद विचारों से ओतप्रोत है, जिसमें रोचक उदाहरणों द्वारा मनुष्य पर प्रकृति के प्रभावों को समझाने का प्रयास किया गया है। पुस्तक के आरंभ में ही सैम्पुल ने लिखा है, मनुष्य पृथ्वी तल की उपज है। यानी कि यदि कभी भी आपसे पूछ ले मनुष्य पृथ्वी तल की उपज है, किसका स्टेटमेंट है, तो यह हो जाएगा सैम्पुल का। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक तरफ दी गई जनजाति और दूसरी तरफ दिया गया उसका क्षेत्र। बुशमैन, बुशमैन कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं कालाहारी में। एक अचार। बोरो, बोरो अमेजन बेसिन में पाए जाते हैं, बोरो अमेजन बेसिन। पिग्मी, पिग्मी कहाँ पाए जाते हैं? कांगो बेसिन में। और एस्किमो ग्रीनलैंड में। ए का चार, बी का तीन, ए का चार, बी का तीन, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, सी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिकी संतुलन के लिए आवश्यक नहीं है? नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों का उपयोग, निर्वनीकरण पर नियंत्रण, संसाधनों का संरक्षण या फिर विकासशील देशों का औद्योगिकीकरण। तो कौन सा जो है पारिस्थितिकी संतुलन के लिए आवश्यक नहीं है? यह है विकासशील देशों का औद्योगिकीकरण, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
पंपास तथा स्टेपीज क्या हैं? मध्य अक्षांशीय घास के मैदान, निम्न अक्षांशीय घास के मैदान, उच्च अक्षांशीय घास के मैदान या फिर उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। तो पंपास और स्टेपीज ये क्या हैं? यही हैं मध्य अक्षांशीय घास के मैदान। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब बताना है जो घास के क्षेत्र हैं ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। कुछ इन्फॉर्मेशन ले लीजिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। एक तरफ चलिए नोट करिए, प्रेरीज, प्रेरीज जो घास के मैदान है यह पाए जाते हैं उत्तरी अमेरिका में, स्टेपीज यूरेशिया में, पंपास अर्जेंटीना में, बेल्ड दक्षिण अफ्रीका में, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, लानोज दक्षिण अमेरिका यानी कि वेनेजुएला में पाए जाते हैं। यदि लानोज दे दिया जाए तो वहाँ पे यदि दक्षिण अमेरिका दिया गया तो ठीक है, नहीं तो दिया रहेगा वेनेजुएला, तो भी आपको लगा देना है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अल्पाइन वन उगते हैं 900 से 1800 मीटर ऊंचाई पर, 1800 से 2000 मीटर ऊंचाई पर, या फिर 2500 से 3000 मीटर की ऊंचाई पर, या फिर डी है 3000 मीटर की ऊंचाई से ऊपर। तो जो अल्पाइन प्रकार के वन होते हैं वो उगते हैं 2500 से 3000 मीटर की ऊंचाई के ऊपर, ठीक है, सॉरी ऊपर ऊंचाई पर। सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता के संदर्भ में निम्नलिखित राज्यों का सही आरोही क्रम क्या है? आरोही पूछा है, ना कि अवरोही पूछा है। देखिए बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आरोही पूछा है यानी कि बढ़ते क्रम में। उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, राजस्थान, एमपी, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान तथा उत्तर प्रदेश। तो कौन सा इसका सही क्रम है ये आपको बताना था। तो इसका जो सही क्रम है हो जाएगा आपका बिहार। साक्षरता का पूछा है यानी कि बढ़ते क्रम में सबसे कम बिहार में है, उसके बाद राजस्थान, उत्तर प्रदेश, फिर मध्य प्रदेश। यानी कि सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? सबसे ज़्यादा है मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश में कितना है? Sixty nine point three percent. साक्षरता 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम कि, किसमें है? बिहार में। बिहार में कितना है? Sixteen point sixty one point eight percent. और राजस्थान में कितना है? राजस्थान में आपका है sixty six point one percent. और यूपी में कितना है? तो यूपी में sixty seven point seven percent. इस तरह से जो इसका क्रम है हो जाएगा बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारत में वरिष्ठ आयु निर्भरता अनुपात है चौदह प्रतिशत, चौदह पॉइंट एक प्रतिशत, चौदह पॉइंट दो प्रतिशत या फिर चौदह दशमलव तीन प्रतिशत। तो क्या है? यह है सी चौदह प्रतिशत। सॉरी, अगला क्वेश्चन लेते हैं। नाइन डिग्री चैनल अवस्थित है कावरत्ती व मिनिकाय के बीच, अमिनरिबी तथा कावरत्ती के बीच, कार निकोबार तथा टेल ग्रेट निकोबार के बीच या फिर अंडमान तथा निकोबार द्वीप के बीच। तो जो नाइन डिग्री चैनल है यानी कि नाइन डिग्री चैनल स्थित है किसके किसके बीच में? कावरत्ती तथा मिनिकाय के बीच। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आइए कुछ देखते हैं चैनल और इससे संबंधित द्वीप। जो आठ डिग्री चैनल है वह है मालदीव व मिनिकाय के बीच। आठ डिग्री चैनल मालदीव व मिनिकाय के बीच, आप इसको नोट कर लें। नौ डिग्री आपको पता ही होगा मिनिकाय और लक्षद्वीप के बीच में है। दस डिग्री चैनल ग्रेट निकोबार और सुमात्रा के बीच में, यानी कि ग्रेट निकोबार और इंडोनेशिया। और जो दस डिग्री चैनल है वह अंडमान यानी कि लघु अंडमान व कार निकोबार के बीच में स्थित है। एक चैनल है great channel, great channel Indira point यानी कि इंडोनेशिया के बीच में है। इंदिरा पॉइंट और इंडोनेशिया के बीच में है ग्रेट चैनल। इसका आंसर ए है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत के उपमहाद्वीप में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों द्वारा प्रायः प्रभावित क्षेत्र है गुजरात तट, कोरोमंडल तट, कोंकण तट या फिर मालाबार तट। तो भारत के उपमहाद्वीप में उष्णकटिबंधीय चक्रवात द्वारा प्रभावित जो क्षेत्र है वो है कोरोमंडल तट। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अब बताइए कोरोमंडल तट है वो कहाँ पे स्थित है? तो यह है उस बंगाल की खाड़ी में अधिक ताप के कारण बने न्यून दाब के कारण अधिक चक्रवात उत्पन्न होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। सुमिलित करना है, एक तरफ दिया है खाने दिए हैं यानी कहाँ पे हैं, और एक तरफ दिए हैं खनिज। तो देखिए खेतड़ी कहाँ पे है, खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जो खेतड़ी है यह राजस्थान के झुंझुनू जिले में है और यह तांबा खनन के लिए प्रसिद्ध है। कहाँ पे है ये? राजस्थान के झुंझुनू जिले में है। और झरिया, झरिया आपको पता है किसके लिए फेमस है? तो झरिया जो है झारखंड के धनबाद जिला में है और यह कोयला खनन के लिए प्रसिद्ध है। सिंहभूम, सिंहभूम जो है यह झारखंड में ये भी है और यह लौह अयस्क खनन के लिए प्रसिद्ध है। तो ए का दो, बी का तीन, ए का दो, ए का दो, बी का तीन, किसमें होगा ये? ए का दो, बी का तीन, यानी कि पहले का सी कुछ गड़बड़ है। ए का दो होगा। खेतड़ी, खेतड़ी किसके लिए? तांबा के लिए है। ए का दो हो जाएगा, ए का, ए का दो दिया हुआ है, ए का दो इसमें दिया गया, थोड़ा सा इसको पजल कर दिया गया है, इसके लिए इस तरह से ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ए का दो और बी का, बी का कितना है? बी का तीन और सी का क्या है? बी का तीन और सी का क्या है? सी का जो है एक है। इसको पजल किया गया है, ऑप्शन ए ही करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन स्थलमंडल का वर्णन करता है? ऊपरी और निचला मेंटल, भूपर्पटी और ऊपरी मेंटल, भूपर्पटी और क्रोड या फिर मेंटल और क्रोड। तो जो स्थलमंडल का वर्णन करता है वो करता है भूपर्पटी और ऊपरी मेंटल, बी ऑप्शन करेक्ट है।
मध्यवर्ती अंतर्भेदी आग्नेय चट्टानों का उदाहरण है ग्रेनाइट, डाइक, बेसाल्ट या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मध्यवर्ती अंतर्भेदी जो चट्टान है इसका जो उदाहरण है यह है डाइक, बी ऑप्शन करेक्ट है। ज्वालामुखी उद्गार के दौरान ऊपर की ओर अग्रसर मैग्मा जब धरातली अवरोध अथवा प्रवाह में कमी के कारण दरारों तथा छिद्रों में निक्षेपित हो जाता है तब इसे मध्यवर्ती आग्नेय शैल कहते हैं। शीघ्रता से जमने के कारण इसमें रवें यानी कि क्रिस्टल नहीं बन पाते। डोलाराइट इसी प्रकार के शैल के उदाहरण हैं। इस प्रकार के अन्य जमाव में सिल, डाइक, सीट, बैलो, बैथोलिथ, बैथोलिथ और फैकोलिथ आदि प्रमुख हैं। यदि डाइक नहीं है तो आपको मिल जाएगा सिल, सिल मिल जाएगा। सिल के अलावा यदि सिल भी नहीं है तो आपको मिल जाएगा डाइक, सीट, बैथोलिथ और फैकोलिथ, ये भी आपको मिल सकता है। इसका आंसर बी हो जाएगा। निम्नलिखित स्थलाकृतियों में से कौन काष्ठ स्थलाकृतियों में सम्मिलित नहीं है? बी क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, निम्नलिखित स्थलाकृतियों में से कौन काष्ठ स्थलाकृतियों में सम्मिलित नहीं की जाती है? जुवाला, अंधी पाट, अंधी घाटी, सीफ टिब्बा या फिर निमग्न सकरी घाटी। तो कौन सा नहीं किया जाता? यह क्या था सीफ टिब्बा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सीफ टिब्बा या सीफ स्तूप बालू का स्तूप के विशिष्ट रूप हैं। यह पवन के निक्षेपण द्वारा निर्मित स्थल रूप है, अतः यह काष्ठ स्थलाकृत नहीं है। जुवाला, अंधी घाटी तथा निमग्न संकरी घाटी काष्ठ स्थलाकृति में सम्मिलित किए जाते हैं। इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ज्वालामुखी क्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? अस्सी प्रतिशत ज्वालामुखी अभिसारी प्लेट सीमाओं पर मिलते हैं। पीलियन तुल्य ज्वालामुखी सबसे अधिक भयंकर एवं विस्फोटक होते हैं। भूमध्य सागर में स्थित स्ट्राम्बोली एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है या फिर डी, जब ज्वालामुखी मृत प्राय हो जाता है तो ज्वालामुखी पाइप के जमने से लावा का प्लग का निर्माण होता है। तो क्या क्या नहीं है पूछा गया है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। भूमध्य सागर में जो स्थित स्ट्राम्बोली एक सुसुप्त ज्वालामुखी है, न कि प्रसुप्त ज्वालामुखी है। तो इस तरह से सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये क्या है? ये सुसुप्त यानी कि सक्रिय ज्वालामुखी है। इसे आसपास के क्षेत्र में प्रकाशमान रहने के कारण इसे भूमध्य सागर का इसको प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। तो सी ऑप्शन करेक्ट है। निम्न नदी डेल्टा के में कौन एक पक्षी पंजा डेल्टा का उदाहरण है? Ganga delta, Nile delta, Mississippi delta, Rhine delta. तो जो पक्षी पंजा डेल्टा का उदाहरण है वो है मिसिसिपी डेल्टा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। पृथ्वी की सतह पर मौसम परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कारकों की पहचान कीजिए। पृथ्वी का घूर्णन, पृथ्वी का परिक्रमण, पृथ्वी का अपनी धुरी पर झुकाव, सूर्य का घूर्णन। क्या पूछा गया है? पृथ्वी की सतह पर मौसम परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कारक। तो जो मौसम परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कारक है वो क्या है? पृथ्वी का परिक्रमण और आ, पृथ्वी का अपनी धुरी पर झुकाव, यानी कि एक, दो और तीन, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। दो पूर्णिमाओं के बीच अंतराल होता है लगभग 26.5 दिन, 27.5 दिन, 28.5 दिन या फिर 29.5 डेज। तो दो पूर्णिमाओं के बीच जो अंतराल होता है वो होता है 29.5 डे, डी ऑप्शन करेक्ट है। तो चलिए, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से कितनी बार विचलित होती है? ठीक है, तीन बार, छः बार, आठ बार या फिर दस बार। तो कितनी बार होती है? यह होती है तीन बार। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। सैन एंड्रियास भ्रंश है रूपांतरण भ्रंश, अभिसारी भ्रंश, प्रसारी भ्रंश या फिर निमज्जनकारी भ्रंश। तो ये जो भ्रंश है किस प्रकार का भ्रंश है? यह है रूपांतरण भ्रंश। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ज्वालामुखी दिया है एक तरफ, इसका देश दिया है। कोलिमा, कोलिमा कहाँ पे है? तो कोलिमा मैक्सिको में है, ये बिल्कुल सही है। मेरापी, मेरापी कहाँ पे है? इंडोनेशिया में है, ये भी सही है। Mount Etna, Mount Etna Italy में है, ये भी सही है। सबनकाया, सबनकाया कहाँ पे है? ये जापान में नहीं बल्कि कहाँ पे है? ये पेरू में है। तो यही ऑप्शन आपका गलत है, यही वाला करेक्ट हो जाएगा। सबनकाया ज्वालामुखी कहाँ पे है? ये पेरू में है, आपको ये याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक शैल है? आग्नेय, अवसादी, कायांतरित या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये हमको लगता है कि ये क्वेश्चन आप में सभी लोग जानते होंगे। तो जो आग्नेय शैल है वही क्या है? हमारी प्राथमिक शैल है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। सूची एक को सूची दस फिर से मिलाना है। एक तरफ दिया गया महासागरीय धारा और एक तरफ दिया है तट। हम्बोल्ट धारा, हम्बोल्ट धारा कहाँ पे बहती है? ये ये कैसी धारा है? ये ठंडी जल धारा है, ठीक है। और ये कहाँ पे? चिली और पेरू की सीमा पर, ठीक है, चिली और पेरू में बहती है। उत्तरी अटलांटिक अपवाह ये जो है कैसी धारा है? यह गर्म धारा है और यह कहाँ पे बहती है? यूनाइटेड किंगडम, नॉर्वे में। बेंगुएला धारा, बेंगुएला धारा कहाँ पे? ये कैसी धारा? ये भी एक ठंडी जल धारा है, यह है नामीबिया और अंगोला में। तो बेंगुएला नामीबिया और अंगोला में, और बचा अगुल्हास जो कि मोजाम्बिक और मेडागास्कर के बीच में। तो ए का दो, ए का दो किस ऑप्शन में दिया गया? ए का दो, बी का तीन, ए का दो, बी का चार, सी का एक, ए का दो, बी का चार, सी का एक किसमें दिया गया? ए का दो, बी का, सॉरी, इसका जो आंसर होगा बी, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ए का दो, बी का चार, सी का एक और डी का तीन, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ज्वार भाटा की उत्पत्ति से संबंधित निम्नलिखित में से किस सिद्धांत को दोलन सिद्धांत भी कहते हैं? विलियम वेवेल का प्रगामी तरंग सिद्धांत, न्यूटन का संतुलन सिद्धांत, हैरिस का स्थिर तरंग सिद्धांत या फिर लाप्लास का गतिक सिद्धांत। तो किसको बोलते हैं? यह जो बोलते हैं ये हैरिस का स्थिर तरंग सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ज्वार भाटा की उत्पत्ति से जो रिलेटेड हैरिस के स्थैतिक यानी कि स्थावर तरंग सिद्धांत को दोलन सिद्धांत भी कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं? स्थैतिक यानी स्थावर तरंग सिद्धांत को दोलन सिद्धांत भी कहते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी एक ठंडी महासागरीय धारा नहीं है? कैलिफोर्निया धारा, कनारी धारा, सोमाली धारा या फिर सुसीमा धारा। तो कौन सा नहीं है? सुसीमा धारा जो है ये ठंडी महासागरीय धारा नहीं है। डी ऑप्शन करेक्ट है। जीवमंडल के संगठन के विभिन्न स्तरों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही अनुक्रम है? पारिस्थितिकी तंत्र, जीवमंडल, समुदाय, जनसंख्या, जनसंख्या, जीव, पारिस्थितिकी तंत्र, जीवमंडल, या फिर सी जीव समुदाय, जनसंख्या, जीवमंडल, या फिर डी जीव जीव जनसंख्या, पारिस्थितिकी तंत्र और जीवमंडल। तो जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? आ, समस्त जीव यानी कि जैविक संघटक तथा भौतिक पर्यावरण अजैविक घटक को सम्मिलित रूप से जैवमंडल कहा जाता है। जीवमंडल के संगठन क्रम में जो सही है वो क्या हो गया? अणुकोशिका, कोशिका समूह, जीव जनसंख्या समुदाय यानी कि जीव जनसंख्या, उसके बाद आएगा पारिस्थितिकी तंत्र, फिर जीवमंडल। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस प्रकार की वनस्पति का दक्षिणी गोलार्ध में लगभग अभाव पाया जाता है? वह है भूमध्यरेखीय वन, भूमध्य सागरीय वनस्पति, व बोरियल वन या फिर शीतोष्ण घास। तो किस तरह की जो घास वनस्पति का अभाव पाया जाता है दक्षिणी गोलार्ध में वो है बोरियल वन। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित घास के मैदानों में से कौन सा युग्म एक ही वर्ग से संबंधित है? Savanna, prairies, steppes, savanna, savanna compose या फिर कंपोज डाउन्स। तो कौन सा रिलेटेड है? यह है सवाना और कंपोज उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है, यानी कि सवाना और कंपोज कैसी घास के मैदान है? उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है। कुछ घास के मैदान और उससे संबंधित देश आप नोट कर सकते हैं। <coughs> सॉरी, प्रेयरी उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, स्टेपी मध्य एशिया, पुस्ताज हंगरी में, बेल्ड दक्षिण अफ्रीका और कैंटबरी न्यूजीलैंड। ये सब घास के मैदान उससे रिलेटेड देश हैं, जिसमें कि पुस्ताज और कैंटबरी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का शुभारंभ किस वर्ष में हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ छियासी या फिर उन्नीस सौ पंचानवे। तो यह कब हुआ था? यह हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में यूनेस्को द्वारा आयोजित मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन के बाद वर्ष 1975 में अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की थी। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन है, पौधों और जंतुओं की सर्वाधिक प्रजाति विविधता मिलती है शीतोष्ण पर्णपाती वनों में, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में, अत्यधिक प्रदूषित नदी में या फिर सवाना में। तो ये कहाँ मिलती है? यह मिलती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। Option number B will be correct answer. निम्नलिखित में से कौन आधुनिक मानव भूगोल का जन्मदाता कहलाता है? थेल्स, स्ट्रेबो, इदरीसी या फिर फ्रेडरिक रेटजेल। तो आधुनिक मानव का जन्मदाता, ये आपको याद रखना है, आधुनिक मानव भूगोल का जन्मदाता किसे बोलते हैं? तो यह बोलते हैं फ्रेडरिक रेटजेल को। Option number D will be correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मानव भूगोल की निम्नलिखित विचारधाराओं में कौन सी जर्मन संप्रदाय से संबंधित है? निश्चयवाद, संभववाद, नवनिश्चयवाद या फिर उपयुक्त सभी। तो जो जर्मन समुदाय से संबंधित है वो कौन सा है? वह है आपका निश्चयवाद। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और संभववाद संबंधित है कहाँ से? फ्रांसीसी से। नवनिश्चयवाद अमेरिका से संबंधित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जननांकी संक्रमण है जनसंख्या की नैसर्गिक वृद्धि और प्रवास दर का अंतर, जन्म दर और मृत्यु दर में समय के साथ होने वाला परिवर्तन, सांस्कृतिक परिवर्तन से संबंधित सिद्धांत या फिर जन्म दर में परिवर्तन। तो ये क्या है? जन्म दर और मृत्यु दर में समय के साथ होने वाला परिवर्तन। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। स्लेज क्या है? एस्किमो की बिना पहिए वाली गाड़ी, टुंड्रा प्रदेश में प्रयोग की जाने वाली एक लकड़ी की बनी नाव, एस्किमो के मछली शिकार का औजार या फिर टुंड्रा का एक पशु। यह क्या है? एस्किमो की बिना पहिए वाली गाड़ी होती है स्लेज। टुंड्रा प्रदेश में प्रयोग की जाने वाली एक लकड़ी की बनी नाव, यह क्या है? और एस्किमो को की मछली का शिकार का औजार जो होता है उसे बोलते हैं हारपून। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न लिखते हैं। निम्नलिखित सूची एक को सूची दो से मिलाना करना है। एक तरफ दिया है आदिवासी समूह और एक तरफ दिया है उसका प्रदेश या फिर क्षेत्र। ये इसको देख लेते हैं। बुशमैन, तो बुशमैन कहाँ पाया जाता है? आपको भली बात पता है नामीबिया में, यानी कि ए का चार। पिग्मी, पिग्मी कांगो जायरे यानी कि जायरे। एस्किमो, एस्किमो पाए जाते हैं अलास्का और ग्रीनलैंड में, और गोंड पाए जाते हैं भारत में। ए का चार, बी का तीन, ए का चार, बी का तीन और सी का एक किसमें दिया गया है? ए का चार, बी का तीन और सी का दो। ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सबसे पहले कौन सी प्रजाति उत्पन्न हुई थी? ऑस्ट्रेलिया, मंगोलाइड, निग्रो या फिर निग्रोटो। तो यहाँ पूछा क्या है, सबसे पहले कौन सी जाति उत्पन्न हुई थी, यह पूछा है, सवाल यह है। तो ग्रिफिथ टेलर के मतानुसार सबसे पहले निग्रीटो प्रजाति का विकास मध्य एशिया में हुआ था। कहाँ पे? मध्य एशिया में। निग्रीटो प्रजाति के लोग अफ्रीका के भूमध्य रेखीय वनों, कांगो बेसिन यानी कि श्रीलंका, मलाया, दक्षिणी पूर्वी द्वीप समूह, अंडमान द्वीप समूह आदि प्रदेशों में पाए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, निग्रीटो।
निम्न में से कौन एक सुमेलित नहीं है? एक तरफ दिया है देश और एक तरफ दिया है स्थानांतरित कृषि का नाम। रोडेशिया में जो कृषि होती है उसे बोलते हैं मिल्पा। ब्राज़ील में जो कृषि होती है उसको बोलते हैं रोका। और इंडोनेशिया में जो कृषि होती है वो टाबी नहीं बल्कि लदांग बोलते हैं। और सूडान में नगासु। तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। सी वाला जो है वो गलत है, टाबी नहीं लदांग होगा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। राटरडम निम्नलिखित उद्योगों में से किसके लिए जाना जाता है? राटरडम कहाँ है? राटरडम नीदरलैंड में है। वस्त्र उद्योग, पोत निर्माण उद्योग, कागज उद्योग, दुग्ध विषयक उद्योग। तो जो राटरडम है वह पोत निर्माण उद्योग के लिए फेमस है। बी ऑप्शन करेक्ट है। राटरडम कहाँ पे है? तो यह नीदरलैंड में है। अगला प्रश्न लेते हैं। संसार में प्राकृतिक रेशम का अग्रणी उत्पादक है चीन, भारत, जापान या फिर इटली। तो संसार में प्राकृतिक रेशम का जो अग्रणी उत्पादक है वो है चीन। ए ऑप्शन करेक्ट है। ये देख लेते हैं चीन के बाद किसका देश, किसका नंबर आता है? तो चीन के बाद जो आता है भारत दूसरे स्थान पर आता है और भारत सेकंड पे, चीन पे फर्स्ट है, चीन फर्स्ट पे है और भारत सेकंड पे है। और जो अन्य जो उत्पादक हैं वियतनाम, तुर्कमेनिस्तान, रोमानिया आदि प्रमुख उत्पादक देश हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं। एक तरफ दिया संसाधन के प्रकार और एक तरफ दिया उसके उदाहरण। नव्यकरणी कैसा है, उदाहरण इसका बताना है। जो नव्यकरणी संसाधन है वो कैसा है? वो है मिट्टी, ठीक है। अनव्यकरणी और नव्यकरणी में क्या आ जाएगा? थोरियम आ जाएगा। इसको आप दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं। पुनर्चक्रीय यानी कि पुनर्चक्र यानी कि उसको रिसाइकल कर सकते हैं। जल है यानी कि जल यदि गंदा है तो आप उसको रिसाइकल करके सही कर सकते हैं। एकल क्या है? एकल है क्रायोलाइट। ए का दो, बी का चार, ए का दो, बी का चार और सी का एक, ठीक है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन तृतीयक क्रियाएं हैं? कृषि, उद्योग, सेवाएं या फिर सभी सही हैं। तो तृतीयक क्रिया पूछा गया है इसमें, तृतीयक क्रिया कौन सा है? तो यह है आपका आ, सेवाएं। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। तो चलिए, I hope आपको ये सेशन पसंद आएगा। सेशन पसंद आते वीडियो को लाइक करें और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। टीजीटी और पीजीटी के लिए भूगोल का जो प्रीवियस ईयर होता है, आपके लिए विशेष सूचना है, उसके लिए इस वीडियो पे काम चल रहा है। एक नहीं दो वीडियो में आपको मिलेगा पूरा complete previous year solve paper with explanation. तो वह जल्द ही रिलीज होने वाला है, आपको सूचित किया जाएगा एक दिन पहले। आप उसको ज़रूर वॉच करें जिससे कि आपको बहुत सारा हेल्प मिलने वाला है।
अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से थोड़ा विचलित है, यह जिससे यह समान प्रशासन के अंतर्गत स्थान सॉरी स्थित द्वीप समूह को विभाजित कर नहीं करती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो यही हो जाएगा, समान प्रशासन के अंतर्गत स्थित द्वीप समूह को विभाजित नहीं करती है। अगला प्रश्न, गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी निम्नलिखित में से किसके मध्य पाया जाता है? ऊपरी क्रोड तथा निचला क्रोड, मेंटल क्रोड तथा क्रोड, परपटी और मेंटल, ऊपरी मेंटल तथा निचला मेंटल। तो किसके किसके बीच पाया जाता है? यह पाया जाता है ऑप्शन नंबर बी, मेंटल तथा क्रोड के बीच। अब बात करते हैं कोनराड असमतता ऊपरी क्रस्ट तथा निचली क्रस्ट के बीच में पाया जाता है, और मोहोरोविक असमतता क्रस्ट और मेंटल के बीच, गुटेनबर्ग मेंटल और क्रोड के बीच पाया जाता है, और एक होता है रेपेटी जो कि ऊपरी मेंटल तथा निचली मेंटल के बीच पाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन साक्ष्य महाद्वीपीय विस्थापन की पुष्टि नहीं करता है? पूरा चुंबकत्व, तापीय संकुचन, ज्वारीय तल या फिर सागर नीतल प्रसरण। तो कौन सा नहीं करता है? ये जो है तापीय संकुचन महाद्वीपीय विस्थापन की पुष्टि नहीं करता है, बाकी ये तीनों करते हैं। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अंक विश्व की मुख्य टेक्टोनिक प्लेटों की सही संख्या दर्शाता है? छः, सात, आठ या फिर नौ। तो कौन सा दर्शाता है? सात। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित भू आकृति प्रक्रियाओं में से किसके द्वारा अंडों की टोकरी जैसी स्थलाकृति बनती है? नदी जल द्वारा, हिमनद हिमनद कार्य, वायु कार्य या फिर समुद्री लहरों के कार्य। तो किसके द्वारा बनती है? ये बनती है हिमनद कार्य के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। पेंक के अनुसार अपरदन चक्र की अंतिम अवस्था को कहा जाता है पेनीप्लेन, पान प्लेन, प्लेन या फिर इंड्रम्फ। तो क्या कहा जाता है? इसको बोला जाता है इंड्रम्फ। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत की ऊंचाई कितनी है? पंद्रह से साठ किलोमीटर, दस से पंद्रह किलोमीटर, साठ से अस्सी किलोमीटर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत की जो ऊंचाई है वो है पंद्रह से साठ किलोमीटर। ये है। आपको पता है कि ओजोन लेयर जो होती है हमारी अल्ट्रावायलेट किरणों से सुरक्षा करती है, तो इसका ऑप्शन बिल्कुल नंबर एक करेक्ट है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित स्थानीय पवनों में से किसे हिमभक्षी यानी कि स्नो ईटर कहा जाता है? चिनूक, सिराको, हरमट्टन या फिर खमसिन। तो इसको बोलते हैं चिनूक को। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, ट्रक खेती एक विशेष प्रकार की खेती होती है, चाय की, ट्रकों की, गेहूं की या फिर सब्जियों की। जो तो ट्रंक खेती जो होती है वह होती है आपके सब्जियों की एक विशेष प्रकार की खेती। अगला प्रश्न है, वाणिज्यिक खेती की विशेषताएं निम्नलिखित में से कौन सी है? किसान बाजार के लिए फसलों को उगाते हैं, कृषि क्षेत्रों का बाजार से अच्छा संपर्क होता है। कृषि क्रियाएं मुख्यतः हाथों से की जा ही की जाती हैं या फिर कृषि छोटे क्षेत्रों तक ही सीमित हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, किसान बाजार के लिए फसलों को उगाते हैं। A option will be your right answer. अगला प्रश्न, तृतीयक आर्थिक क्रियाओं से में सम्मिलित किया जाता है कृषि, निर्माण, सेवाएं या फिर व्यापार। तो तृतीयक आर्थिक क्रियाओं में क्या क्या सम्मिलित किया जाता है ये आपको बताना है। तो ये क्या जाता है तीन और चार को, यानी कि सेवाएं और व्यापार को। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? एस्किमो, इग्लू, खिरगिज, युर्त, मसाई, क्राल या फिर बद्दू, किबिटिका। तो कौन सा सही नहीं है ये आपको बताना है। आप बता सकते हैं एस्किमो क्या इग्लू से संबंधित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, बद्दू किबिटिका संबंधित नहीं है, बल्कि जो है इग्लू एस्किमो द्वारा बर्फ से बनाया गया अर्धगोलाकार आवास है। ये एस्किमो है, इनके आवास दिया गया है। तो इग्लू एस्किमो बनाते हैं, खिरगिज जो है युर्त बनाते हैं और यह मध्य एशिया के खिरगिज द्वारा बनाया जाता है। और जो मसाई हैं वो क्रालमुख बनाते हैं। जबकि चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बद्दू। अगला प्रश्न है, यूरोप का प्रमुख मत्स्य क्षेत्र डांगर बैंक कहाँ अवस्थित है? बाल्टिक सागर में, इंग्लिश चैनल, उत्तरी सागर या फिर नॉर्वेजियन सागर में। तो कहाँ स्थित है? यह स्थित है आपके उत्तरी सागर में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। क्रीवायर क्रीवायरांग का प्रसिद्ध लौह अयस्क क्षेत्र स्थित है रूस में, बायलोरूस में, यूक्रेन में या फिर कजाकिस्तान में। तो यह, यह कहाँ स्थित है? यह स्थित है यूक्रेन में। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। यूक्रेन किससे जुड़ा हुआ था अभी रिसेंटली विवादों से, तो आप कमेंट करके बताएंगे किससे किससे विवाद हो रहा था यूक्रेन का। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के आंकड़े के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर का अंतराल कितना है? सोलह दशमलव तीन आठ, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स एट या फिर सेवनटीन पॉइंट थ्री एट और चौथा है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स एट प्रतिशत। तो इसमें महिला और पुरुषों का जो अंतराल है साक्षरता का कितना है ये आपको बताना है। तो ये जो है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स एट प्रतिशत का अंतराल है। निम्नलिखित द्वीपों के युग्मों में से कौन सा एक दस अंश जलमार्ग द्वारा आपस में पृथक किया जाता है? अंडमान एवं निकोबार, निकोबार एवं सुमात्रा, मालदीव एवं लक्षद्वीप, सुमात्रा एवं जावा। तो कौन कहता है? ये कहता है अंडमान और Nicobar. Option number A correct हो जाएगा। विश्व प्रसिद्ध कांगड़ा एवं कुल्लू घाटी स्थित है महान हिमालय में, शिवालिक हिमालय में, ट्रांस हिमालय में या फिर मध्य हिमालय या लघु हिमालय में। तो ये कहाँ स्थित है? ये मध्य हिमालय तथा मध्य हिमालय या लघु हिमालय में स्थित है। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सत्य है। नदियों का तथा सहायक नदियों का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? नहीं है पूछा है। गोदावरी, इंद्रावती, गंगा, पेनगंगा, कृष्णा, भीमा या फिर डी लूना और सुकरी। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ये गंगा और पेनगंगा सुमेलित नहीं है, बाकी तीनों सुमेलित हैं।
किसी झील के चारों ओर बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा? अरीय, निहारिका, नाभिकी या फिर तारा। तो यह आएगा निहारिका प्रतिरूप में, बी ऑप्शन करेक्ट है। कारागंडा कोयला क्षेत्र अवस्थित है फ्रांस में, कजाकिस्तान में, संयुक्त राज्य अमेरिका में या फिर चीन में। यह स्थित है कजाकिस्तान में, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गन्ने के विकास के लिए उपयुक्त तापमान की सीमा कितनी होनी चाहिए? इकतीस से सैंतीस डिग्री, इक्कीस से सत्ताईस डिग्री या फिर पंद्रह से बीस डिग्री और चौथा है सोलह से इक्कीस डिग्री। तो यह होना चाहिए इक्कीस से सत्ताईस डिग्री बीच में, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। टेलीग्राफ पठार स्थित है उत्तरी प्रशांत महासागर में, उत्तरी अंध महासागर में जिसको अटलांटिक महासागर बोलते हैं, दक्षिणी अंध महासागर में या फिर दक्षिणी हिंद महासागर में। तो यह स्थित है उत्तरी अंध महासागर यानी कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से किस अक्षांशीय कटिबंध का जनसंख्या की गुत्थी के रूप में जाना जाता है? जीरो से बीस डिग्री उत्तरी अक्षांश, बीस से चालीस डिग्री उत्तरी अक्षांश, बीस से पैंतालीस डिग्री उत्तरी अक्षांश या फिर चालीस से साठ डिग्री उत्तरी अक्षांश। तो यह माना जाता है बीस से चालीस डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। रेड इंडियन अथवा अमेरिकन इंडियन निम्नलिखित में से किस प्रजाति के हैं? काकेसाइड प्रजाति, मंगोलाइड, ऑस्ट्रेलाइड या फिर निग्रोटो। तो यह संबंधित हैं मंगोलाइड्स प्रजाति से। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान या फिर कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। तो कौन सा है? यह है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। बी ऑप्शन करेक्ट है। और यह कहाँ स्थित है? कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताएंगे। भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक वन आच्छादित क्षेत्र है? राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र में। तो कहाँ है? यह है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। स्थानांतरित खेती की अनिवार्य विशेषता क्या है? फसलों की सघनता, खेतों का चक्र, एकल फसल, दोहरी फसल। तो स्थानांतरण स्थानांतरित खेती का खेती की अनिवार्य जो विशेषता है वो है ऑप्शन नंबर बी, खेतों का चक्र। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक्मान का ही है, दिक्मान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है? इकोटोन, आवास क्षेत्र, पारिस्थितिकी पारिस्थितिक कर्मता या फिर पारिस्थितिकी नीस। तो कौन सा है? ये है पारिस्थितिक कर्मता। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन इस सेशन का, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार के वनों का विस्तार है? उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, पर्वतीय वन या फिर मैंग्रोव वन। तो किसका विस्तार सर्वाधिक है? वो है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती one. B option sorry A option.